हेलो डियर, मैं भूतेश आपका E1 coaching center YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज के टाइम कई बच्चे काफ़ी कन्फ्यूज़न में होंगे, खास करके वो बच्चे कन्फ्यूज़न में होंगे जिन्होंने CGL 2020 का जो प्री एग्ज़ाम है वो बॉर्डर पर पास किया होगा, तो फिर वो पहले ही ये सोच रहे थे कि हम मेंस की तैयारी करें या ना करें, मेंस की तैयारी करने का हमें फ़ायदा होगा कि नहीं होगा, है। ऊपर से अब हुआ क्या कि कुछ दिनों के बाद CGL का मेंस होएगा और फिर कुछ टाइम के बाद CGL का प्री होएगा अगले साल का और CHSL का प्री होएगा। SSC की तैयारी करने वाले काफ़ी स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि मैं मेंस के ऊपर फोकस करूं या प्री के ऊपर फोकस करूं। वो वाले स्टूडेंट जिन्होंने पिछले साल का प्री क्लियर किया है वो इस दुविधा में होंगे, किस चीज़ की तैयारी करना बेटर रहेगा। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि आप तीनों की तैयारी बहुत ही ज़बरदस्त कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त, ठीक है। और अगर आप इसकी तैयारी ज़बरदस्त करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने अगले साल की जॉब भी सिक्योर कर सकते हैं, ठीक है। एक बार देखिए ज़रा ध्यान से, हम देखेंगे कि कौन सा टाइम हम किस चीज़ के ऊपर देंगे। तो भाई साहब ये मैंने यहाँ पर टाइमलाइन लिखी है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, ऐसे ऐसे टाइम बढ़ता जाएगा अगले साल का। तो फ़िलहाल हम आज के दिन जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, फ़िलहाल हम दिसंबर के अंदर हैं, ठीक है, दिसंबर के अंदर अभी जन, जैन जो है वो स्टार्ट नहीं हुई है। तो आपका जो CGL मेंस का पेपर है 2020 का, वो जनवरी के एंड में है, ठीक है। तो मेंस के पेपर के अंदर कौन से टोटल चार सब्जेक्ट आते हैं SSC के अंदर। एक तो हो गया जी मैथ्स, एक इंग्लिश, एक Reasoning और एक जीके, जीके जीएस, जो भी आप बोलना चाहें, ठीक है। तो मेंस के अंदर मैथ्स और इंग्लिश ये दोनों आते हैं और प्री के अंदर वो दो भी आते हैं। तो देखो, अगर आप 2020 के प्री के अंदर अगर आप बॉर्डर पर भी पास हुए हो तो हर साल ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो बॉर्डर पर पास होते हैं फिर भी गवर्नमेंट जॉब ले जाते हैं। हो सकता है इंटरव्यू पोस्ट, पहले इंटरव्यू पोस्ट लेते थे, हो सकता है कि भाई ग्रेड बी की पोस्ट ना ले, ग्रेड सी की पोस्ट लें, लेकिन पोस्ट वो ले जाते हैं। और ग्रेड बी और सी में इतना खास अंतर नहीं रहता, कई डिपार्टमेंट के अंदर अंदर जाकर डिपार्टमेंटल एग्जाम होते हैं जिसमें वो गजटेड ऑफिसर बन सकता है, ग्रेड बी से भी ऊपर चला जाता है वो, रहता ग्रेड बी में ही है बट ये इंस्पेक्टर वगैरह से वो ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो बॉर्डर पर रहकर भी आप ठीक ठाक जॉब सिक्योर कर सकते हो अगर प्री में आप बॉर्डर पर हो तो भी, ठीक है। तो CGL मेंस की तैयारी कैसे करनी है, उसको अटेम्प्ट कैसे करना है, इसकी मैं अलग से एक पूरी वीडियो बना चुका हूँ, ठीक, अलग से दो वीडियो मैं बना चुका हूँ, उन वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अभी आपको मेंस की तैयारी करनी चाहिए, भले ही आप बॉर्डर पर हो। सर मेंस की तैयारी क्यों करनी चाहिए? और आपको मैथ्स और इंग्लिश के अंदर हंड्रेड परसेंट टारगेट करना चाहिए। हंड्रेड परसेंट टारगेट का क्या मतलब है? कई बार क्या होता है, अगर बच्चे का कोई सब्जेक्ट वीक है तो वो उसमें उतना जोर भी नहीं लगाता है कि सर मेरी इंग्लिश बढ़िया है और मैथ उतना ठीक नहीं है, उसमें वो मार्क्स भी कम ही टारगेट करता है कि उसमें 170 आ जाए तो भी ठीक है।
समझ रहे हो? टेंथ तक का मैथ्स है। हाँ भाई, थोड़ा सा ट्विस्टेड आता है, डायरेक्टली टेंथ के बोर्ड में जैसा आता था वैसे क्वेश्चन नहीं होते हैं, ट्विस्टेड आता है, कंसेप्ट वही है। अगर आप हंड्रेड परसेंट टारगेट करोगे तो हो सकता है आपके हंड्रेड परसेंट मार्क्स ना आए, लेकिन तभी आपके चांसेस बनते हैं कि आपके ninety eight percent, ninety five percent या नाइन्टी परसेंट मार्क्स आ जाएंगे। टारगेट ही नहीं करोगे तो आपके मार्क्स भी नहीं आएंगे, सीधी सी बात है। तो अभी आपको जितने भी अगले चालीस दिन के लगभग जो दिन बचे हैं उनमें दिन रात एक करके सिर्फ और सिर्फ इन दोनों सब्जेक्ट की तैयारी करनी चाहिए, सिर्फ और सिर्फ। इनके बहुत सारे मॉक्स आपने देने चाहिए। मॉक्स कैसे देने हैं मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो देख लेना। उसके अंदर वाली strategy अगर किसी बंदे ने फॉलो कर ली तो वो मार खा ही नहीं सकता, मैं बता रहा हूँ। अगर आपने ठीक ठाक तैयारी की है और उसकी strategy फॉलो कर ली उन वीडियोज़ की, तो आप मार खा ही नहीं सकते। तो मैथ्स और इंग्लिश के ऊपर आप हंड्रेड परसेंट फोकस करो कि इसमें भी पूरे के पूरे मार्क्स लेकर आने हैं, इसमें भी पूरे के पूरे मार्क्स लेकर आने हैं। जो भी आपका वीक है उसके ऊपर आप तैयारी करो। मॉक्स के अंदर क्या होता है, मान लो सौ परसेंट मार्क्स हैं कि सेवेंटी परसेंट मार्क्स आपने अचीव कर लिए, थर्टी परसेंट जो क्वेश्चन है वो आपने गलत कर दिए, तो हमारा फोकस इसके ऊपर होना चाहिए कि इस थर्टी परसेंट में से ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो मैं अगले ही मॉक में ठीक कर सकता हूँ। ऐसा कौन सा पोर्शन है जो कमी है जो मैं ठीक करके अगले ही मॉक में या उससे अगले मॉक में मेरे मार्क्स बढ़ सकते हैं। ठीक है, इसको बोलते हैं एनालिसिस। और एनालिसिस करने से अगले मॉक में एकदम से सौ नंबर नहीं आएंगे, बट सत्तर की बजाय अगले दो तीन मॉक्स के दौरान आप पिचहत्तर लेने लग जाओगे, आपका थोड़ा सा स्टैंडर्ड बढ़ जाएगा। सत्तर नंबर आने का मतलब ये नहीं है कि आपका मैथ्स कमज़ोर है, इंग्लिश कमज़ोर है, उसका मतलब ये है कि कुछ हिस्सों के अंदर अभी उतनी मैच्योरिटी नहीं आई है। बच्चे इसको नाम दे देते हैं कि मेरा वो सब्जेक्ट ही कमज़ोर है, नहीं, धीरे धीरे वो मैच्योरिटी आएगी। उसको एनालाइज करोगे, उनको थोड़ा और डीपली देखोगे, तो इन तीस परसेंट क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देना कि यहाँ पर नंबर नहीं आ रहे तो कैसे इनको इंप्रूव करूँ, ये कौन सा पोर्शन है जो मैं अगले मॉक या उससे अगले मॉक के अंदर इंप्रूव कर सकता हूँ। तो अगर आपने मैथ्स और इंग्लिश की मेंस लेवल की तैयारी की तो जनवरी के एंड तक या फिर फरवरी के स्टार्टिंग तक आपकी बहुत बढ़िया मैथ्स और इंग्लिश की तैयारी हो जाएगी। और प्री और मेंस का सिलेबस तो अलग होता नहीं है। तो अगले साल का प्री का पेपर CGL का जो यहाँ पर इन्होंने कब बोला है, अच्छा ये मैंने थोड़ा सा पहले कर दिया क्या, मा इन्होंने अप्रैल और मई में बोला है, तो इसको मैं थोड़ा सा अगर शिफ्ट करूं तो यहाँ पर होगा CGL प्री का पेपर बाईस अप्रैल को। If I am not wrong, मैंने अपनी मेमोरी के बेस पर ही ये डेट्स लिख दी हैं, ठीक है।
इस वीडियो के अंदर। एक आधी ऊपर नीचे हो जाए तो कंसेप्ट के ऊपर ध्यान देना। तो CGL का पेपर इन्होंने बोला है कि भैया 22 अप्रैल को होगा, ठीक है, और CHSL का पेपर 22 को। और अगर आपने कैलेंडर के अंदर एक बात नोटिस की हो तो 22 अप्रैल, 22 मई, 22 जून, 22 जुलाई, सब कुछ 22 22 है। तो फिलहाल SSC वालों ने टेंटेटिव कैलेंडर दिया है, जो उन्होंने डेट दिया है उन पर एग्जाम नहीं होने वाला, जिस हिसाब से कैलेंडर के अंदर डेट्स लिखी हैं। अरे एक महीने बाद कर दे इस डेट को, ऐसे करके उन्होंने कैलेंडर बनाया है कि पीछा छुटे बंदे कैंपेन कर रहे हैं। हैं, एक बार देखना, हर एक डेट 22 लिखी है वहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपने मैथ्स और इंग्लिश मेंस लेवल के तैयार किए हैं और इस दिन अगर आपके अच्छे मार्क्स आते हैं तो मुझे एक बात बताओ, क्या आप अगले प्री के लिए मैथ्स और इंग्लिश तैयार कर चुके हो कि नहीं? आप कर चुके हो। क्या इसके बाद आपको सिलेबस करने की ज़रूरत है? जी डेफिनेटली सिलेबस करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ मॉक्स देने की ज़रूरत है उस एग्ज़ाम तक। अगर एक आधा कंसेप्ट आपको बीच में रिवाइज करने की इच्छा है तो आप कर सकते हो, अदरवाइज आपको सिर्फ और सिर्फ मॉक्स देने की ज़रूरत है, आपको दोबारा से कोर्स करने की, सिलेबस करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। अगर आप चाहो तो एक आधी बार रिपीट कर सकते हो। ऑफकोर्स हम कंसेप्ट को तो रिवाइज करते ही रहेंगे, तो हम क्या करेंगे, हम मॉक्स से टच नहीं छोड़ेंगे। तो मैथ्स और इंग्लिश हमारा मॉक्स के थ्रू ही रिवाइज होता रहेगा, इंप्रूव होता रहेगा, कहीं पर कमी होगी हम पूरी करते रहेंगे। और Reasoning जो है, अगर आप एक बार प्री निकाल चुके हो तो Reasoning आपको दोबारा से कोर्स नहीं करना होता, आपको वही मॉक्स के थ्रू प्रैक्टिस ही करनी होती है। तो तीन सब्जेक्ट तो आपके इसी दिन तैयार है ना। अगर आप मैथ्स और इंग्लिश तैयार कर रहे हो तो तीन सब्जेक्ट के लिए तो आपको इसी दिन सिर्फ मॉक देना है पेपर तक, CGL के प्री तक। जीके को हम फिर से पढ़ना स्टार्ट कर देंगे। क्या इतना टाइम जीके के लिए एनफ नहीं है क्या, जो आप अभी से प्री के लिए तैयारी करने लग जाओगे? डेफिनेटली एनफ है। तो इस टाइम के दौरान भाई साहब हम इन तीन सब्जेक्ट्स को तो सिर्फ मॉक के थ्रू इंप्रूव करेंगे। अगर कहीं पर कमी होगी तो हम ऑफकोर्स उस चैप्टर को पढ़ लेंगे, अदरवाइज इस टाइम के दौरान हम अपनी जीके को दोबारा से रिवाइज करेंगे। हमने पहले प्री क्लियर किया है तो एक ठीक ठाक लेवल की तो की ही है, अगर कमज़ोर लेवल की की है तो भी आप यहाँ पर अच्छी कर सकते हो। अगले साल के लिए आप कट ऑफ से बहुत ज़्यादा मार्क्स लाने के लिए टारगेट कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल जिन बंदों ने प्री क्लियर कर रखा है, भले ही बॉर्डर पर क्लियर कर रखा हो, हैं, कई लोग ऐसे बोल देते हैं कि कट ऑफ से अगर 20 मार्क्स ज़्यादा नहीं है, 10 मार्क्स ज़्यादा नहीं है, तो अगर तुम लिस्ट थ्री में हो तो चक्कर ही छोड़ दो सिलेक्शन का, ऐसी बात नहीं है। इस साल मैं गारंटी लेकर कह सकता हूँ कई बच्चे लिस्ट थ्री में हैं और वो सिलेक्शन लेंगे। हर साल ऐसे बच्चे होते हैं जो बॉर्डर पर है और कोई ना कोई जो वो पक्का लेकर जाते हैं। तो आप उस चीज़ के लिए टारगेट करो, और एक बार आपने इस चीज़ के लिए टारगेट किया तो इसमें भी आप डेफिनेटली बेटर कर पाओगे, और इसमें अगर आप बेटर कर पाए तो इसमें भी आप बेटर कर पाओगे। एक महीने के बाद या डेढ़ महीने के बाद हो जाएगा वो ज़्यादा से ज़्यादा, because फिलहाल तो इन्होंने टेंटेटिव डेट दी है। तो मैं इस कन्फ्यूज़न को दूर करना चाह रहा था बच्चों के। उम्मीद करता हूँ कि ठीक ठाक आपके कन्फ्यूज़न को मैं दूर कर पाया हूँ और इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ मिलेगा।
हैं, कुछ काम की बातें और वो आप अप्लाई करेंगे और डेफिनेटली कुछ रिजल्ट्स पॉजिटिव आपके सामने आएंगे। जल्द ही बहुत ही बेहतरीन वीडियोस के साथ मैं मिलूंगा आपके साथ। काफ़ी बढ़िया बढ़िया वीडियोस मैं मेंस के लिए और इन दोनों प्री के लिए बनाने की सोच रहा हूँ आगे। तो अगर आप इस चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करो, नहीं तो काफ़ी बढ़िया बढ़िया चीज़ें आप miss कर दोगे। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।